हेलो जे Fever फैमिली तो जैसे कि मैंने प्रॉमिस करा था सो here I am.
<laughs> और आप सबने प्रीवियस वीडियो पे इतनी स्माइलीज दी कि स्माइल कर करके अब तो मेरे चीक्स दुख रहे हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए love and redemption 21 22 episode की हिंदी एक्सप्लेनेशन यहाँ है। तो नकली बिग लीडर आई मीन मच्छर लीडर चू आई मीन लिंगलोंग के फादर को बोलता है कि मैं लिंगलोंग के लिए डेस्टिनी पर्ल को डिमोन्स को देने के लिए तैयार हूँ। बट लीडर चू बोलता है कि मैं अपनी बेटी की जान बचाने के लिए पूरी दुनिया की जान खतरे में नहीं डाल सकता। इतने में बाकी सेक्ट के लीडर्स भी आ जाते हैं। वाइस लॉर्ड आइडिया देते हैं कि डेस्टिनी पर्ल कवर के अंदर है, क्यों ना हम उस कवर को क्रैक करके उसमें नकली पर्ल डाल दें। और इस आइडिया से सभी एग्री करते हैं। बट वाइस लॉर्ड लीडर चू को सीक्रेट ग्राउंड का सीक्रेट बताने के लिए बोलते हैं, जिस पर लीडर चू बताते हैं कि सीक्रेट ग्राउंड में स्टार ऑफ मोशा की आत्मा है, जेड कप के अंदर बंद है और उस कप की रक्षा सिल्वर ड्रैगन कर रहा है। तो हमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं क्योंकि बिना चारों स्पिरिट की कोई भी उस जेड कप को ओपन नहीं कर सकता। इतने पर दिग जिंगू सेक्ट का लीडर बोलता है, अरे जिसको स्पिरिट की के कवर को खोलने और उसको एक्सचेंज करने का काम मिला था कि हमें नकली स्पिरिट की बनानी है, इसलिए हमें पांच बंदों की ज़रूरत है, तो जल्दी चलो। तो सभी लव स्टोन के पास आते हैं और अपनी पावर से नकली डेस्टिनी पर्ल बना लेते हैं। बट वो लव स्टोन युंजी और हाओचेन पर रेड ग्लो करने लग जाता है। इसका मतलब दोनों की जोड़ी हेवन से बनकर आई है और दोनों की किस्मत एक दूसरे के साथ जुड़ी है। बट हाओचेन और युंजी इस मैरिज प्रपोजल के लिए मना कर देते हैं। Next morning Haochen I mean king Bailing Singming की क्लास लगाते हैं कि क्या फालतू की चीज बनाई है तूने लव स्टोन, जिस पर सिंगमिंग सॉरी बोलता है और कहता है कि आप गॉड ऑफ फायर की इतनी हेल्प कर रहे हो, क्या पता स्टोन ने वो डिटेक्ट करा हो और आप युंजी से शादी कर ही लो, क्या जाता है, वैसे भी तो आप उसको हेवन लेके जाना चाहते हो। जिस पर हाओचेन बोलते हैं बकवास बंद कर, मैं जस्ट थ्री रेलम के लिए यहाँ पे आया हूँ और आगे से अगर तूने बकवास आइडिया दिया और मेरे लिए पंगे क्रिएट करे ना तो तू बच लियो बेटा। किंग बेलिंग के जाने के बाद सिमिंग बोलता है हाँ गॉड ऑफ फायर इमोशनलेस है और अपने इमोशंस का कुछ पता ही नहीं। हम्म दिनचुन सेक्ट लीडर असली डेस्टिनी पर्ल को नकली डेस्टिनी पर्ल के साथ एक्सचेंज कर देते हैं। लव स्टोन की बात लेकर सभी सीनियर हाओचेन और युंजी को मैरिज के लिए कांग्रेट्स करते हैं, जिसे जीफेंग सुनकर चला जाता है और युंजी भी उसके पीछे चली जाती है और जीफेंग को समझाती है कि उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको हेवन ने ब्लेसिंग दी या किसने ब्लेसिंग दी, बट वो हाओचेन से शादी नहीं करेगी। बट हाओचेन बोलता है कि मेरे को नहीं फर्क पड़ता और मेरे को ये बातें मत सुना। पर युंजी बोलती है चाहे तू कान बंद कर चाहे कुछ कर, बट मैं तेरे को सुना रही हूँ, तू है इसलिए तेरे को बता रही हूँ, अगर कोई और होता तब नहीं बताती। ये सब हाओचेन भी सुनता है और सैड हो जाता है। हाओचेन क्यों सैड हो रहा है, वो थोड़ा ना युंजी के लिए आया है। फुई आइसलैंड की शिप पर डिमॉन्स हमला कर देते हैं और ये बात बाकी सेक्ट लीडर्स को भी पता लग जाती है। सभी सिक्योरिटी बैरियर को एक्टिव कर देते हैं ताकि ज़्यादा डिमॉन्स फुयो आइसलैंड पे एंटर ना कर पाए। बट कुछ डिमॉन सिक्योरिटी बैरियर लगने से पहले एंटर कर जाते हैं और उनके साथ फुयो आइसलैंड वालों की लड़ाई हो जाती है। इतने में ड्रैगन के हमले से सिक्योरिटी बैरियर पर थोड़ा सा क्रैक आ जाता है। ठीक करने के लिए डोंग फेंग जाने लगते हैं, बट उनकी वाइफ क्विंग रोंग आके रोना धोना स्टार्ट कर देती है कि अगर आपको कुछ हो गया कोई भी मेरे और मेरे बच्चे की रिस्पेक्ट नहीं करेगा। जिस पर डोंग फेंग अपनी वाइफ को स्पिरिट की, की चाबी दे देता है और बोलता है टेंशन फ्री रहे, अगर मेरे को कुछ हो भी गया ना फिर भी तो इस फुए आइसलैंड की क्वीन रहेगी इसके थ्रू।
जीफेंग आकर अपने पावर से उस क्रैक को हील करने लग जाता है। बट सिक्योरिटी बैरियर जीफेंग की बहुत एनर्जी कंज्यूम कर देता है और ऊपर से ड्रैगन भी अपनी आग बरसाना नहीं छोड़ रहा होता और बैरियर टूट जाता है। वो अपना हीरो प्रॉब्लम में है, हीरोइन तो आएगी ना, ऑब्वियसली युंजी आती है। इतना कुछ होते हुए देखकर ऑब्वियसली युंजी की पावर फिर से एक्टिव हो जाती है और वो अपनी पावर से एक ही बारी में उन्हीं की आग से सारे ड्रैगन्स को मार देती है। आई I mean mean, ये सीन सही में बहुत अच्छा है, मतलब मेरे को गूज़बम्प्स आ गए थे, बहुत प्यारा सीन है ये। बचे हुए ड्रैगन्स भाग जाते हैं। क्विंग रोंग मच्छर के साथ स्पिरिट की लेके भाग जाती है। फिर युंजी का वही सीन, पावर यूज करने के बाद बेहोश हो जाना। फिर युंजी डिमोनिक ऑरा तो स्मेल कर ही सकती थी, इसलिए वो सबको बताती है कि यहाँ पे डिमोन है। युंजी के थ्रू सभी मच्छर और क्विंग रोंग को पकड़ लेते हैं। मच्छर अपना ट्रू फेस रिवील करता है, अब्बे कितने चेहरे हैं तेरे गिरगिट, और बताता है कि मैं वुल्फ डिमोन हूँ। और क्विंग रोंग भी बोलती है मैं इसी से प्यार करती हूँ और मेरे पेट में जो बच्चा है वो इस मच्छर का ही है। ये सुनकर डोंग फैंग को गुस्सा आ जाता है, वो मच्छर आई मीन वुल्फ डिमोन पर अटैक करता है, पर डोंग फैंग टिक नहीं पाता और लीडर चू आता है और लीडर चू भी उस वुल्फ डिमोन के सामने टिक नहीं पाते। इतने में युंजी और जीफेंग वुल्फ डिमोन पर अटैक करते हैं और जीफेंग का सिल्वर स्नेक भी उस वुल्फ डिमोन को काट लेता है। वैसे देखा जाए सिल्वर स्नेक हमेशा पंगे लेने के लिए तैयार रहता है। वुल्फ डिमोन युंजी और जीफेंग के सामने टिक नहीं पाता, इसलिए वो किंग रोंग को अपने साथ लेके गुम हो जाता है। जिस डिमोन को फाइट के दौरान जिंदा पकड़ा होता है उससे सभी पूछताछ करते हैं, जिस पर वो डिमोन बताता है कि स्काई हॉल वाले स्पिरिट की की मदद से वूजी कू को आज़ाद करना चाहते हैं। अरे वही स्टूपिड मंकी पर्पल फॉक्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके चेक कर लो, नहीं तो नहीं समझ आएगा। क्योंकि जब हजारों साल पहले लड़ाई हुई थी तो गॉड ऑफ फायर ने स्टार ऑफ मोशा को मार दिया था और उससे उसके सारे जादुई हथियार ले लिए थे जो वूजी क्यू के पास हैं, आई मीन स्टूपिड मंकी के पास है, जिसके थ्रू वो स्टार ऑफ मोशा को जगाना चाहते हैं, आई मीन जिंदा करना चाहते हैं। इससे ज़्यादा उस डिमोन को कुछ पता नहीं होता और डोंग फेंग उसको मार देता है। को टेंशन हो जाती है क्योंकि स्काई हॉल वाले दो की ऑलरेडी चुरा चुके हैं और दो ही की बची हैं और उनको स्टार ऑफ मोशा की लोकेशन का भी पता लग गया है जहाँ पर वो सील है। सिल्वर स्नेक जी फेंग को वो रिंग दे देती है जो डिमोन की आइडेंटिटी होती है। उस रिंग के थ्रू जी फेंग उस डिमोन से इंफॉर्मेशन निकलवाने जाता है। I am sorry guys, मैं नींद में हूँ। एक्चुअली डोंग फेंग ने उसको मारा नहीं था, जस्ट अधमरा करा था। पर जीफेंग और डिमोन पर कोई जानलेवा हमला करता है जिस पर जीफेंग तो बच जाता है बट वो डिमोन मर जाता है। युंजी को रूम में बंद किया होता है क्योंकि वो वुल्फ के पीछे जाना चाहती थी स्पिरिट की के लिए। बट युंजी अपनी पावर से उस मैजिक को तोड़ के बाहर जाने लगती है, बट इतने में हाओचन युंजी को रोक लेते हैं कि तू पागल है, क्या कर रही है, रूल्स फॉलो कर। बट युंजी हाओचन की बात पे डिनाई करती है और बोलती है मेरे को नहीं पता, मेरे को अपनी सिस्टर लिंगलोंग को कैसे भी करके ठीक करना है और मेरे को वूटोंग को ढूंढना है। बट युंजी का बिहेवियर देखने के बाद हाओचन को गुस्सा आ जाता है और वो युंजी को फ्रीज करके उसको जबरदस्ती शियांग सेक्ट लेके जाने लगते हैं, जिस पर जीफेंग हाओचन को रोकता है और हाओचन को गुस्सा आ जाता है और वो जीफेंग से लड़ने लग जाता है। सिल्वर स्नेक पता नहीं कहाँ से प्रकट होकर हाओचन पर पॉइजन स्प्रेड कर देती है। लिटिल सिक्स को होश आ जाता है और ये बात आंट होंग आके सबको बताती है। लिटिल सिक्स को ये पता लगता है कि लिंगलोंग की स्पिरिट उसकी बॉडी में नहीं है और वूटोंग ने निकाल लिया, तो वो गुस्सा हो जाता है और वूटोंग को ढूंढने के लिए निकल जाता है, जिस पर जीफेंग युंजी उसको समझाते हैं और वो भी उसके साथ निकल पड़ते हैं। जून को रोक लेते हैं और हाओचन सिल्वर स्नेक को पकड़ लेता है। रोयू हाओचन की बहुत मेहनतें कर रहा होता है। यार हाओचन की सिल्वर स्नेक को लाइक तो नहीं करता।
लिटिल सिक्स को सिल्वर स्नेक को देखकर याद आ जाता है कि उसने एक बंदे को मारा था। गलत फहमी की वजह से सिल्वर स्नेक को वो वूटोंग का जासूस समझ लेता है। एक्चुअली जी फेंग ने सिल्वर स्नेक की आइडेंटिटी छुपाई होती है, किसी को भी नहीं पता होता कि वो सिल्वर स्नेक है। बट जब मिसअंडरस्टैंडिंग ज़्यादा ही बढ़ने लग जाती है तो जी फेंग अपने सिल्वर स्नेक को अपने पास ले लेता है। जी फेंग बोलता है सिल्वर स्नेक कोई डिमोन नहीं है और मैंने आइडेंटिटी तभी छुपाई थी ताकि आप उसको गलत ना सोचो और सिल्वर स्नेक ने कभी भी आज तक किसी को हार्म नहीं करा है। इस बात पर रोयो भी जी फेंग की सपोर्ट लेता है और युंजी भी बोलते है कि उसको भी कभी सिल्वर स्नेक में से डिमोनिक ऑरा की स्मेल नहीं आई। फिर सबको पता लगता है कि उस डिमोन की डेथ हो गई और सभी वहाँ इकट्ठा होते हैं। फेंग के कपड़ों पर जहर का दाग देखकर सभी उस पर तलवारें तान देते हैं। बट जी फेंग सभी को सच बताता है कि मैं भी यहाँ पे सच का पता करने आया था और मेरे को टाइम नहीं मिला आपको बताने का, क्योंकि इतना कुछ हो गया। बट इतने में लिटिल सिक्स को गुस्सा आ जाता है कि सारी गलती उस स्नेक डिमोन की है और वो जी फेंग के कपड़ों को ज़बरदस्ती झाड़ने लग जाता है उस सिल्वर स्नेक को निकालने के लिए, बट रिंग निकल जाती है, वही डिमोन वाली जो दी थी। सिल्वर स्नेक ने उस रिंग को देखकर कोई भी जी फेंग की बात नहीं सुनता और उसको अरेस्ट कर लेते हैं डिमोन समझकर। युंजी हाओचन से हेल्प मांगती है बट हाओचन मना कर देते हैं और बोलते हैं तभी मैंने तेरे अंदर की सारी पावर सील करके रखी है क्योंकि मेरे को पता है तूने ऐसे पंगे क्रिएट करने। वाइस लॉर्ड रोयू को बोलते हैं कि तू जी फेंग के पंगों में मत पड़ और भूल मत, मास्क हटाने पे तेरे को पनिशमेंटें भी मिलेगी जो तेरे एक्ट पे डिसाइड करेगी और तेरी बहन भी जेल में है इसलिए तू ढंग से रह। वूटोंग को पता लगता है कि बनाना स्पिरिट ह्यूमन फॉर्म में चेंज होने वाली है तो वो उस बनाना स्पिरिट के पास जाता है, उसको सेव करता है और उसको बोलता है कि तू लिंगलोंग का रूप रंग ले और सोल बेल की मदद से बनाना स्पिरिट की आधी स्पिरिट वो निकाल देता है और उसमें लिंगलोंग की स्पिरिट डालने लग जाता है। बट अनफॉर्चुनेटली लिंगलोंग की जस्ट आधी स्पिरिट ही उसमें जा पाती है, आधी स्पिरिट उसी डब्बू में रह जाती है और लिंगलोंग के पास उसकी कोई यादें नहीं होती अपनी। और वूटोंग उसको जस्ट इतना बताता है कि हम दोनों यहाँ मिले और मैंने तेरे को बचाया है और अब से तेरा नाम लिंगलोंग है और तू सिर्फ मेरी है। भाई क्या साइको लवर है ये बंदा। हाँ युंजी फुयू आइसलैंड में डिमोन को ढूंढने लगी होती है कि इतने में लिटिल सिक्स आता है और उसको बोलता है पागल है क्या हरकतें कर रही है तू। और युंजी को लिटिल सिक्स के थ्रू पता लगता है कि जी फेंग को टॉर्चर करा जा रहा है। लॉर्ड डोंग जी फेंग को डिमोन समझ के टॉर्चर कर रहे होते हैं बट जी फेंग उनको ट्रस्ट दिलवाने की कोशिश करता है। यार हद है, जी फेंग ने इतना कुछ किया तेरे को ट्रस्ट ही नहीं है जी फेंग पे, बेवकूफ़ इंसान। इतने पे दिजंगू सेक्ट का लीडर आता है और वो जी फेंग को डराता है कि मैं तेरे को हेल की नेल से दर्द दूंगा। हेल नेल्स मतलब ये बताया कि ऐसी किले हैं जो नरक की है, जो बंदे को मारती नहीं है पर बहुत दर्द देती है। काइंड ऑफ टॉर्चर ही कर रहे थे सभी जी फेंग पर और जी फेंग सच बोल रहा था कि मैं डिमोन नहीं हूँ और ना ही मेरा स्पिरिट बीस्ट डिमोन है। लिटिल सिक्स युंजी को कोई सेल के अंदर नहीं जाने देता। फाइनली जी फेंग बोलता है तुम सभी हवा में उड़े हुए थे अपनी शक्ति के नशे में चूर कि हाँ स्काई हाल हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अब जब तुम्हारी स्पिरिट की चोरी हो गई तो तुम अपनी गलती नहीं मान रहे, मेरे पर अपनी गलती थोप रहे हो, रीज़न ढूंढ रहे हो एक। ये सुनकर दिजिंगू लीडर गुस्सा हो जाता है और जी फेंग को हेल नेल से फिर से दर्द देता है।
और यहीं पर bang love and redemption episode 21 22 की एक्सप्लेनेशन ख़त्म होती है। और डी Fever फैमिली आपको यकीन नहीं होता तो मैंने टाइमिंग भी डाली है। देखो इतना लेट उठ के मैंने एडिटिंग करी जस्ट अपना प्रॉमिस पूरा करने के लिए आपकी स्माइलीज की वजह से। और मुझे नहीं पता इस एक्सप्लेनेशन में मेरी आवाज़ कैसे आई है, क्योंकि मैं सच बता रही हूँ, मैं जस्ट आधी नींद में हूँ। Just for you D fever family, मैंने अपना प्रॉमिस नहीं तोड़ा, जस्ट फॉर योर स्माइल। क्या ही बोलूँ, गुड मॉर्निंग, गुड नाइट, बस बाय बाय।